दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को एक बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, भारतीय टीम के कोच ravi शास्त्री का कार्यकाल अभी खत्म हो गया है और उनकी जगह rahul dravid को भारतीय टीम का नया कोच नियुक्त किया गया है, जिसके बाद भारत के साथ साथ सभी देशों में इस बात की चर्चा जोरों शोरों से हो रही है। इसी बीच पाकिस्तान के कप्तान babar azam ने भी ravi shastri को लेकर कुछ ऐसा कह डाला है जिसको सुनकर सभी हैरान रह जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि babar azam ने क्या कहा ravi shastri के बारे में। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, rahul dravid की जगह महेंद्र सिंह धोनी को भारतीय टीम का कोच बनाया जाना चाहिए था या नहीं? हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि ravi shastri अब भारतीय टीम के कोच नहीं रहे, जिसके बाद भारत के पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से भारत के पूर्व कोच ravi shastri के बारे में कुछ ऐसा कह डाला जिसके बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे। दरअसल पाकिस्तान के कप्तान babar azam ने एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि ravi shastri एक अच्छे कोच के साथ साथ एक अच्छे व्यक्ति भी थे। उन्होंने भारतीय टीम को सर्वश्रेष्ठ ऊंचाइयों तक पहुंचाया है, जिसके बाद भारतीय टीम का प्रदर्शन काफी हद तक अच्छा हो गया था। हम चाहते हैं ऐसा कोच हर टीम के पास होना चाहिए। दोस्तों, babar azam का बयान सुनकर आप सभी को क्या लगता है, क्या ravi shastri को भारतीय टीम का कोच होना चाहिए या नहीं? हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को।